तो सबसे बेले के जानवर जो इसके अंदर बेव होना चाहिए बेव होना चाहिए यानि पूरी सही सालिम जानवर होना चाहिए इसके तालुक से लागर रसुले सलम ने फर्माया सुनन अपुदाउद के रिवायत है अदीश नंबर 2802 कि ALL св. ने पुम्हाए के जब जानवर तुम हो तो उसके इच्छी तरह देख लो कि वह जानवर काणा ना हो वह जानवर अंधा ना हो इसी तरह वह पीमार ना हो और वह लगड़ा ना हो या लागिर जानवर ना हो और इसी तरह जो स्चिंग टूटा भी ना हो और कान कटावा भी ना हो यानि ये चीज़े उसके तो छे तो यहां पर रिवायत में हमको मिलता है कि ये चीज़े उसके अंदर नहीं होनी चाहिए इतेब नहीं होना चाहिए तो सही सालिम जानवर होना चाहिए क्योंकि आप उसको जहें तो आप जब खरीदने जाएं तो आप उसको थोड़ा सा के चला कर आप उसको देख लें कि कहिए लंगड़ा कर तो नहीं चल रहा है या फिर उसका आँक आपको चेक करना है तो आप उसके ताली बजा करिये जिस तरह उसके इशारा करके आप देख सकते हैं कि आँको बंद कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो इस तरह चेक करके आप उसको ले सकते हैं और जानवर जो होना चाहिए मोटा ताजा हो मोटा ताजा दानवर होना चाहिए ताकि उसका मकसद क्या है मकसद यह कि ज्यादा लोगों तक गोल्स को तक्सिंग किया जा सकते हर सक्स को गरीब को और अपना डिश्टेदारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों उसका फाइदा पेसलिए अच्छा जानवर होना चाहिए